आप स्वागत है आप सभी के मेत के क्लास में आप पता है कि सूस्परटेट का जो मैत है Hangile क्षिज ludzie के तियारी कर päर partnership के ता तो धूकर मैं आता है तो अच्छा और बहुत काफी लाब डायग कि यह आपके लिए स्पराइब यह नौ बजे डेली आता है आप इसको जो आइंद कर सकते हैं आज हम लोग कुछ बेसिक सीजे जैसे पढ़ रहेते नंबर सिस्टम के बारे में तो नंबर सिस्टम का कम से अभी लंबा क्लास जाएगा घबडानी की बात नहीं है और साथ यही नंबर सिस्टम के बाद जो पढ़ते हुए चलेंगे जिससे आसानी से आपको सुनने आज है जैसे इसमें कुछ पावर और इंडिसेस के कुछ प्रस्टम भी राते हैं कि इस तरह से लोग चलेंगे ना है ना चलते हैं तो मिर भाई चली स्टार्ट कर लेते हैं जहां पर भी कल खतम किये थे उसके आग दूओन तो इसके लिए मैं एक प्रस्टम पहले आको कराता हूं जैसे कि एक प्रस्टम पूछा गया था इसके बाद हम बहुत ही प्रोसेस के साथ आगे बढ़ेंगे तो चिंता कभी से नहीं है बहुत ही स्कून से आप लोग पढ़ते चलेंगे ठीक है एक प्रस्ण कि दिक्कत परसानी अगर आया करें तो आप कमेंट बॉक्स में खुला हुआ आपके लिए कमेंट कर दिया करें एक वाट वाट वैलू आप यक्स बिलो एक्सप्रेशन इन विलो एक्सप्रेशन इस डिफाइंड ठीक है इसका साफ साफ मतलब यह है यक्स के किसमान के लिए चीजें परिभासित हैं यक्स के किसमान के लिए चीजें परिभासित हैं यसे हम आपको एक प्रश्ण देते हैं लॉग का लॉग के सारी चीज हम यहाँ पर समझाते हुए चलेंगे आपको लॉग यक्स माइनस फाइफ log x-5 base 2 या फिर base 2 पर log x-5 का आवमान बताई है मैं बाई इसका मतलब पहले एक ची आप समझ ले जैसे कि हम बोले x log log x base यानि कि आधार मान लीजिए यहाँ पर a है तो इसका मतलब यह होता है कि a के a के समझ ले हैं हमारी बात को a के किस power के लिए a के किस power के लिए यक्ष के किस power के लिए उसका मान a हो जाएगा मतलब अगर हम यहाँ पर यह लिख दे log 10 log 10 log 100 base 10 तो आपको यह समझना है कि इस दस्ग किस power के लिए जो यहाँ पर बेस लिखा गया है, इसके किस पावर के लिए मानसा होगा, इसके किस पावर के लिए मानसा होगा, इसके किस पावर के लिए मानसा होगा, यह चीजे देखना है, जैसे यहां पर निखा हुआ है न, तो एक किस पावर के लिए वैलू यक्स आएगा, यह समझना है, तो यह ची मिलेगा बराबर 100 मिलेगा हमें यह चीज में तब 10 k power 2 के लिए 100 आना चाहिए समझे ना इसके power में अगर हम 2 लिखते हैं तो value कितना आएगा 100 यानि इस इसके इस value के equal to कितना होगा 2 हो जाएगा तो यह सारी चीज़ें समस्ते वे चलेंगे आपके एक्जाम में यह प्रस्ट पूछा गया था इसका मान बताईए कि लॉग कि लॉग एक्स माइनस 5 बेस टू यह भी बेस टू पर लॉग एक्स माइनस 5 का मान बताई है यह चीज़ें हम आपको बहुत ही अच्छे तरीगेश डिफाइन करते वे चलेंगे इसमें तो टीन प्रस्ट करेंगे आप ठीक इसको आप कैसे लिख सकते हैं यक्स माइनस 5 इस लेस दें 0 इस लेस दें सुर्षी इस ग्रेटर बैंजीरो तो ग्रेटार डिफाइफ की वैलू कितनी आजाएगी तो यांगी बड़ा होता है तो जाकर यह Money हमें यग भी फाइप या फिर फाइप से बड़ा अगर होता है तो ही latest define करेगा यानि यक्स कमांड express कर पाएगा यक्स परिवासित होगा किसमान के लिए यक्स बराबर 5 के लिए या फिर या फिर उससे बड़ा के लिए या फिर उससे बड़े के लिए वैलू देखिए जैसे कि अगर हम बोल दें यहां पर यह ना आकर क्या आजाए ऐसे यह जाएगा यानि कि आपसे साफ साफ यह पूछ रहा है कि यक्स के किसमान के लिए यह पूरा का पूरा लाग की वैलू डिफाइन कर पाएगा तो आप बोल देंगे यक्स का यक्स का जो वैलू आया है 5 से बड़ा यानि कि यक्स की वैलू जो होगी ना जो होगी ना वह 5 से ह वैलू मिलेगा साथ साथ माइनस पांच तब नकुछ नकुछ वैलू हमको मिलेगा आठ यानि कि पांच से बड़ा ही होना चाहिए इसका ताथ पर दिया है समझ मेहाद है एक प्रश्ण और करिएगा बस यह प्रश्ण आपके UPSI में पूछ लिया था तो बढ़िया प्रश्ण है अपने आप में जैसे एक प्रश्ण और ले लिजिए लाग लाग 6X-7 और जो बेस दिया है कितना दिया हो बेस थ्री दिया हो यानि कि थ्री के पावर में क्या रखा जाए कि हमें यह वैलू मिल जाए समझ रहे हैं न हम क्या कहना चाहते हैं यानि कि जो यह हमान होगा यह हमेशा और हमेशा जीरो से बड़ा ही होगा तब ही बाई कुछ न कुछ पावर आएगा यानि कि अगर यहाँ पर आप एक रखते हैं तो कि 6-7 ऐसा कुछ माइनस करिए कि 1 मिल जाए 1 तो मिल नहीं रहा है कि 3 के पावर में 0 आ जाएगा तो 0 से हमेसा बड़ी ही value कुछ न कुछ होगी यानि कि 6x-7 is greater than 0 तो यक्स के मान के लिए क्या कर लेंगे 7 बटे 6 आ जाएगा और यह 7 बटे 6 बराबर में नहीं बड़े में 7 बटे 6 से बड़ा ही value कुछ न कुछ यहाँ पर होना चाहिए 7 बटे 6 से बड़ा अगर 7 बटे 6 रखते हैं तो value 0 मिल जाएगा यानि 7 बटे 6 से बड़े जितने भी value होंगे आप यहाँ पर पुट करेंगे तो आपको कुछ न कुछ जरूर value मिलेगा अब एक चीज दिमाग में रखिएगा जो मैं समझाना चाहता हूँ आपको इस question में तो इतना ही था अब लेकिन जो हम आगे बढ़ेंगे लाग के असली रूप में क्योंकि जो चीज़े में basic सिखाऊंगा वह आपके search और indices में भी हम पढ़ाएंगे आपको ठीक है और जो चीज़े में बता रहा हूँ इसको note भी करते चलेंगे आप क्योंकि यहां से काफी प्रश्ण आएंगे और मैं विस्तार रूप से भी बता रहा हूँ लेकिन बहुत बड़े-बड़े प्रश्णों को insert हम कर देंगे समझ रहे ना मतलब कुछ ही सेकेंड में अभी आप देखेंगे आपके सामने इसमें एपी भी उज होगा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन भी इसमें यूज होगा अप्लाई होगा और प्लस जीपी भी आजाता है इस त्रेडी में यानि कि इस पूरे के पूरे जो मेथड़ हम बताने वाले हैं जो जो जिएमेट्रिकल प्रोग्रेशन होता है तो वह चीजे मैं इन्सॉर्ट आपको प्लेटफार्म को खोल कर रगए उस पूरे प्रस्न को खोल कर उसे समझा सको ओपन करके टीक है ना चलिए यह सब यह सब्सक्राइब बहुत अच्छे प्रस्न होते हैं मेरे भाई लेकिन कोई समझे तो अगर समय दोगे तो सच में एक तरस्ता हुआ मतलब एक तरासा हुआ एक तरासा हुआ हीरे बनकर चंपोगे तोड़ा सा फिलंब जरूर होगा लेकिन यह तो महाकाल ने सिद्ध कर दिया है कि भाई जो तपेगा वही हीरा बनेगा ठीक है ना अब मैं एक एक चीज आपको बहुत ही बहतरीन तरीके से समझाता हुआ चलता हूँ लौग की वारे जो तुरांतर देखकर ठीक है ना चलिए लॉग ए और बेसे जब लॉग ए बेस ऐ है तो इसका मतलब यह हुआ कि किस पावर के लिए हमें माने मिलिया है यहानिकि एक क्या पावर होने चाहिए क्या मिले तो आप बता दो कि भाई अ का पावर एक एक की पावर में एक अगर होगा यहां पर एक होगा तो हमें पाव क्या मिलेगा वन मिल सकता है मतलब ए मिलेगा यहां पर पूरा का पूरा फंक्षन एक के बराबर आ जाए अगर मैं इसी तरह बोलू अगर यह चीज़े सम्याग हूँ आपको कहां से कैसे आया एक तो आप एक चीज़ और बता सकते हो इसको लेकर ही मेरे भाई यहां पर अगर 10 आया हो ना बेश 10 हो और लाग 10 हो तो इसका मान अगर कूछे आपसे अगर इसका मान न कूछ ले आपसे तो आप क्या बताओगे इसकी वैलू भी 1 बता दोगे क्योंकि आपको पता है कि 10 के किस मान के लिए किस पावर के लिए हमें वैलू क्या मिल जाए 10 मिल जाए यहां पर क्या होना चाहिए ना मिरे भाई यही तो तो यह चीजे आप आगे आप थोड़ा सा और देखते हैं जैसे मैं बोल दूना कि यहां पर बेस दो है और लाग दो है इसका वैलू क्या होगा तो फिर वही बात आप रचोगे यानि दो के किस पावर के लिए हमें जो लॉग का वैलू है दो मिल जाए तो आप बता दोगे म मेरे भाई मेरे प्यारे तो आप बतादो यह न गुशंवाध़ी दो के पावर में जाब वन रखेगे तो हमें दो मिलेगा जैसे आप इक्सप्रेश करते हो ना दो के पावर में 1 is equal to 2 तो इसी को आप लिखते हो जो यहां पर आता है दो ना जो यहांपर दो आता है उससे इसको छोड़ दो, अब यह देख लो, 5 to the power में 2 is equal to 5, 5 जा 25, यह आता है न, तो यह value जो आई हुई है न, यही तो हमारा यहाँ पर रहाएगा, यानि कि यह वाला value जो है न, यह वाला, यह पूरी की पूरी value, 25 यहाँ पर आ जाएगा, यह चीश, और जो base है, यह वाला जो base ह 5, या फिर लाग, बेस 5 पर लाग 25 की value कितनी आएगी, दो आएगा, बेस 5 पर, यानि कि 5 का square 25, बेस 5 पर 125 value, यानि कि 5 के पावर 3, यह चीशे दिमाग में रखनी है, तो हम दूसरी तरफ न जाएं अभी, फिलाल में आपको जिस तरफ जाना है, उदर चलता है, तो यह पर value भी 3 हो, तो इसकी भी value 1, अब directly आपको करने, ना कुछ रटना, ना कुछ करना, वस आपको सीधे से apply कर देना, यह चीश, अब इसमें प्रश्न देखिए, बहुती सांदार, बहुती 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 प्रश्न पूचे जाते है, जैसे मैं एक पावर एक के लिए मान 5 होगा इसको आप दूसरी रूप में भी लिख सकते हो घातांक यानि कि घात के रूप में भी आप लिख सकते हो ठीक है पावर के रूप में भी लिख सकते हैं चले आगे आगे चले बताना जरा आगे चले ना इसमें कुछ नहीं है आगे चलते हैं जिनने ना आता है वह तो जरूर देखेंगे और अगर आप सारे के सारे क्लासिस देखते हैं जितने में अब स्टार्ट क्या हूं यह तीसरा क्लास है और तो कोई तोड़ी नहीं होगा फिर मैत का बहुत ही सांदार तरीके स्याफ करोगे मैत तो चलिए हमाज आते हैं अपने उस प्रश्ण पर जो एक प्रश्ण से पुछा गया था बहुत ही वह तो नहीं आये तो अब इसी टाइप के आयते प्रस्ट हो रही होती है ना तो हमें सारे प्रश्णों को ले के चलना होता है ना तो चलिए आ जाते हैं एक प्रश्ण पर लॉग मेरे बाई बैस 3 तीन दि यह नहीं कहेगा मुझे तो आ रहा है मुझे तो आरहा तो आप सामती से बैठेर हो छे प्लस छे प्लस इंफाइनाइट तक यह क्या है मेरे भई इसका मतलब यह हुआ लॉग इतना जो दिया है यह पूरा लॉग में और बेस तील पर इसका मान बता दीचे ठीक है यह प्रशन तो आपको भी म tulee तो आप दिकते हैं आपको डाता है आपको सीखने हु सब्चस का यह нач माइनस करते हैं, माइनस, 6-1 minute, 1 minute, 1 minute, 6-.infinite तक ले कर जाते हैं, तो इसमें आपसे पूछा गया था, इसका मान बताएंगे, और ऐसे ही प्रस्ट, एक और पूछा गया था, तो ध्यान से, मुझे पता है कि बहुत मेरे हुनहार बच्चे, मेरे हुनहार भाई, बहुत ही थोड़ा सा, और यहां पर देखना जरा, log a, log a नहीं, base a है, base a, log a into a into a into dot infinite तक, अब एक चीज़ दिमाक्स में पहले तो यह मत रखना, कि सर यह वाला वैलू हमको पहले समझा दो, इसमें डारेक्ट ट्रिक हम अपलाई करते हैं भी, और जहां से यहां जहात हुआ है, जहा से यह पनपा है, बहले छोटा था अब जहां पर पनपा है, जो भी mind का ही game होता है, थोड़ा सा trick गेर बनाना, जो बहुत basic जानते हैं, वही trick बनाते हैं, और एक नहीं कई सारे trick बन जाता है, कोई short बताता है, कोई very short बताता है, कोई थोड़ा long process से जाता है, लेकिन trick अपनी जब भी ऐसा expression आ जाए, जब भी ऐसा expression आजाए, infinite तक हो, तो जो यह 6 है, मेरे भाई, दिमाग से दिखना, और थोड़ा सा, दिमाग तो सबको सबके पास होगा, मुझसे बहुत ज्याधे होगा, अगर इस expression को मैं तोड़ना 6 को, दो पार्ट में, तो ऐसे दो पार्ट में जो कभी तूटे ही न दो ऐसे भाग में जिसका अंतर वन हो समझ रहे ना तो वह चीजे मैं बताऊंगा वैसा नहीं कि वहाँ पर मैं सिधे वहीं पर चले जाओं मैं पहले आपको जिस राइपसर में ले जाता हूं मतलब कि लॉग मैं अभी नंबर सिस्टम पे हो तो नंबर स यहीं पर एक्सप्रेसं का मान क्या होगा इस पुरे एक्सप्रेसं का मान घोका 3 लेकिन अगर यहीं पर 6-6-6-6-1 डायलोग मेरे बहुत बहुत था-चश्म पराना पैसे होगा लगातार इसको पुछती थी मतलब कि जब हम लोग पच्चे थे इंटर्वेनी पास हुए थे उसके पहले यह चीज़ है थी बहुत ही उसमें ट्रेंड था इसका समझ रहें इसके बहुत प्रश्ट घुमा घुमा के लेकिन आप सायद एक का दुखा है अभी 10-5 प्रश्ट पूछ ले वह भी मेंस में तो इस पे अधारिक प्रश्ण आ जाते हैं जैसे कि 6 को अभी 6 को भी उसी दो पार्ट में थोड़ेंगे जिसका अंतर हमें 1 में जाए यादि कि 2 इंटू 3 तो अब इस बार हम 2 लेंगे क्यों 2 लेंगे क्योंकि हमें माइनस है क्यों यहाँ पर हमने 3 ले लिया क्योंकि हमें प्लस था तो बस आपको यह चीज़र रट लो ना भी फिलाल में रट तो वही वैरू हो जाती है उसका अंतर और इंफाइनाइट तक जाना चाहिए उसका मान यह हो जाता है लेकिन अब जरूर नहीं कि आपको भी प्रश्न मिल जाए लेकिन प्रश्न आया था तो मैं बता रहूं आपको तो अब देखना ज़रा अब हम पूरे इस एक्स्प्रे इसे वैलू का मतलब वन अगर मैं कहलो सीधा सीधा कि पूरे मान का वैलू कितना होगा वन होगा तो आप मानोंगे ना बताओ मानेंगे ना मेरे भाई इस इसको मानेंगे ना महादयो की कसम भाई जो बता रहे है ना बहुत ही अच्छे तरिकिस आपढ़ते चलो एक भी प् बोट पे जितने भी में प्रॉसेस बता रहा हूं इससे बाहर अगरा जैसे उपर टेट या फिर जो जिस एक्जाम के आप पुतारी करें तो लिख जाना मेरे भाई तो आप अंग तक बने रहेंगे तो मेरा भी मोटिविशन पावर जो है बहुत इस रहेगा मैं तो उसकी भी किसम खा दिया जो मेरे लिए बहुत इंपोर्टनस है और कौन इंपोर्टनस है जैसे कि बहुत मेरे डियलेट भाई को पता भी होगा अब लॉग टू अभी इस तरह देखना ज़रा अब इसको भी मैंने जब तो इसमें छोटी वैलू हमने लेने का प्रयास यानि कि यह भाई वन मिल जाएगा यानि इस पूरे का मान कितना होगा वन होगा सेम ऐसे ही प्रशन एक बार पूछा था और यह मैं आपको बता दूँ यह तरह से इतफाक समझो या फिर नसीव समझो उस चात्रों का जो तीनों प्रकार के प्रशन आये थे और तीनों से पांच- जल चुका है ससी का अब बता है प्रशन बहुत आसान आते हैं लेकिन प्रैक्टिस इतना करोगे अगर आप प्रश्ट को देखे हो तो फोड़ पाओगे वहां पर ना देखे हो प्रश्ट तो सब लोग करेंगे आप च्विंग दम चबाना ठीक है मेरे भाई देखना तब यह मिलेगा बताना जड़ा यह चीजें अगर क्लियर हुई तो हम दूसरे एक्सप्रेस के तरफ चलते हैं जो थोड़ी सी आपको जला हैंगी लेकिन मैं उसका भी दवा आपको दूँगा मतलब कि मेरे पास है अब इस प्रश्ट को आप इस ज्यादा स्वार्ट में न क्या होगा इसका मान क्या होगा इसका मान क्या होगा तो मैं आपको पहले से ही बता देता हूं एक दो चीजे तो पुरा दिमाग से और ध्यान से समझने का प्रयास करेंगे आप फिर भाई यह सर्स हां यह सर्स और इंडिसेस में भी देखेंगे हम लोग लेकिन हम आपे बह S G बेस है आपका नुद्ध यह थ legality y ए ग पावर में भी स्कोर टू कोई नंबर आया होगा संपल्छ चा क्या हूगत है यानि कि ऐे की प्लेस पर आप खा रखना चाहोंगे में कि 22 कोई the value हो वह 32 ऑगा UK पावर Beijing क्या है मुझे नहीं पता हूँ, वह power क्या है मुझे नहीं पता, मैं माल लेता हूँ x होगा वह power x होगा, उस power को मैंने एक्स աंडा और आपको पता ये 64- enseñ नंबर है जो की n के place प्लेस पर है तो इस वाले實ह फार्मुले के तहत हम n को क्या कर लेंगे यहां पर बराबर यानि कि 64 कर लेंगे बताना जड़ा अगर मैं इसके equal to x माल लेता हूं तो यानि कि जो power आएगा वो x होगा देखना इसको बहुत ही विस्तार्ट समझेंगे उसके बाद in sort मतलब कि in second में आप करने वाले हो इसको सेकेंडों में आप उड़ाने वाले बस देखोगे answer लगाओ देखोगे answer लगाओ देखोगे answer लगाओ देखोगे answer लगाओ चाहे जितने भी types के प्रस्ना आ जाए ठीक मैं भी इसे practice भी कराने वाला हूं देखना 32 के power x बराबर 64 64 यानि कि 32 दो दूनी 4 दूनी 8 दूना 16 दूना 32 तू दी पावर 5 यानि कि 2 के power में 5 इंटू x मेरे भाई आपको पता होगा 5 अगर 2 के power है तो power के power मतलब 5x is equal to 64 यानि कि 2 के power में 6 यह चीज यह चीज यह चीज यह पता है और आपको यह भी पता होगा कि जब भी equal के both side दोनो side में base जब equal हो जाता है base जब बराबर होते हैं तो power भी अपने से बराबर हो जाते हैं और 2 के power 5x is equal to 2 के power 6 अब आपको पता है जब base बराबर हैं दोनों तरफ तो उसके power equal होगा यानि कि 5x is equal to 6 यानि x is equal to 6 अपन में 5 और यही आपका right answer होगा जो कि बहुत ही चोड़ा कोन में आया होगा बताना जरा clear है नहीं तो आज आता है नेक्स कर चलिए अब आते हैं next person एक और question लेते इसके बाद मैं उस तरफ चलूँगा जिस तरफ आपको ले जाना है तो रहा ध्यान से देखना दर भाई अगर मैं बोलू बेस फाइप हो और यहां पर पचीस आजाए दर भाई पचीस पचीस समझ दो ना काफी बड़े वैलू कोई दे आपको 125 दे दे मालो 25 के पावर में 125 दे दिया लो अब लगा अब निकालो इसको अब निकाली है मेरे भाई कैसे आएगा क्या आएगा कहा से आएगा बहुत चूण बड़ा वो गया ना छोड़ दो इसको इतना ही चोड़ दो इतने पे भी एंको कुछ कुछ मेली जै इसका अंसर बता दो इसका अंसर बता दो अब मुझे पता है आप लोग बहुत ही अच्छे श्ट्रेइंट हो चुगे हो बहुत ही अच्छे प्यार्याइась है, बहुत ही बहुत ही इन्साल पर नौच Anytime अब दिखा 5 है बेस और यह 25 यानि कि लॉग 25 लाना है 5 के पावर में क्या होना चाहिए? यानि कि 5 के पावर में जो होगा हम उसे यक्स मान लेते हैं तो 5 तूधी पावर में x is equal to 25 अब पता है 25 को हम क्या लिख सकते हैं? 5 के पावर में 2 अब जब बेस समान हैं इधर भी 5 इधर भी 5 तो जाय से बात x is equal to 2 यानि x का वैलू कितना आजाएगा लो? अगर यही चीज उलट कर दे दे ना तो कैसे लगाऊ गए? ऐसे दे दे अब बताओ अगर मेरे भाई धियान से देखना यह तो आपने लाउग 25 और बेस स्टूदी 5 का वैलू निकाल लिया इसका वैलू फुरा निकाल लिये अधरक चेप से निकाला जाए भाई थोड़ा सा क्योंकि अधरक का काम चलने लगा है मुझे लगता था मेरे मेडिसीन मेडिसीन तो लंबे दस्तक से गायब है लेकिन कुछ थोड़े से उसको यह नहीं लगना चाहिए न कि यह आपके सामने है तो यह जए अब यहाँ पर देखना कि यहाँ पर देखना इस चीजको जो यह वाला एक्स्प्रेशन है यह अध्या आगे आता है अध्या जो फ़ोग उध्कर आगे आजाएं ऐसा दिख जाए को एक्सप्रेशं जैसे लॉग लॉग ए पाउर में के और बेस बी दिख जाए तो यह के जो है ना यह जो के है ना यह आगे आ जाता है यानि कि के लॉग ए बेस बी आप इस क्राकाश से लिखोगे ठीक है ना यह चीजें समझ में आ रही है ना यह चीजें समझ में आ रही है क्लियर हो पा रही है ना जो मैं समझाना चाहता हूं अभी मैं उस तरफ ले चलता हूँ, आपको थोड़े से चीजें बहुत ही भाहितरी न तरीकिस में, उस तापिक के तरफ आपको घीच रहा हूँ अब ये पिलाल में, तो यह चीज में आगी कहां से आया हूँ, अगर यही चीज उल्टा होता, यानि कि यह चीज ऐसे भी तो हो सकता अगर यहां पर के है, इस बार नीचे बेस के पावर में के है, तो आप क्या लिखोगे, इस के को आगे लाओगे, वह भी उल्टा करके, उसको लटखा के, और क्या लिखोगे, A, B, अगर ना समय आ रहा है तो इतना समझे लो, जब भी बेस के पावर में कोई वैलू होगा, तो उसको हम इंडाइक्टली प्रपोर्शन, मतलब इस तरह से इन्वर्स में लिखेंगे, मतलब K के पावर माइनस 1 या फिर वन अपन में K में लिखेंग अब देखना जो यह वैलू है ना इसको हम आगे लेकर आएंगे, एक सो पचीस, लाग, पचीस, बेस फाइफ, अब इसको भूल जाओ कुछ देर के लिए बस इतना याद रखो, इतना याद रखो, अब आपको पता यही चीज मैंने यहां पर निकाला हुआ है कि पचीस इ आपने ब्रेक कर दिया, दो के फाउ में पांच, इसको दो को आगे लेकर आजाएंगे, एक सो पचीस तो पहले से था, और दो जब आगे आएगा तो एक सो पचीस बुड़े दो होगा, और यहां पर बचेगा लाग फाइफ, देस फाइफ, और इसकी वैलू हमने बहुत ब वैलुला हम उस पे आजाते हैं, क्या बताना चाहरा है वापको, या पर कश को पावर में ए, या फिर काइसे लेलो, एक के पावर में के, और बी के पावर में x इसका वैलू आपको पूछा जाएंगे तो बताओगे, पहले बाई बाइब अश को ऐ पावर में x है, और या इसको आप वैसे लिख सकते हैं, यह T जो है इधर आएगा, और यह जो X है वो रेसिप्रोकल हो जाएगा, यानि कि वह अपान X हो जाएगा, और जो था जैसा था वो ऐसे वैसे छाफ दो, यानि कि log A base B, log A base B, यह चीज, यह चीज अपने दिमाग में रख लो, यह बहुत ही स अब चीज जैसे मैंने एक खामूला आपको दिया था अभी, कुछ दिर पहले जी, 64 अपन में 32, इसको मैंने ब्रेक करके हमने लगाया, जो कि थोड़ा सा लंबा एक्स्प्रेशन था, लेकिन हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप देख सकते हो, log यह 2 के पावर 6 है, 2 पावर 6, और यह वाला एक्स्प्रेशन है, 2 के पावर 5 एक्स्प्रेशन ने कर दिया, अब देखना 6 और रेसिप्रोकल 5, यानि कि 6 अपन में 5 होगा, यहाँ पर log 2 और base 2, अब आपने कई बार पढ़ा, हमने बताया इसकी value 1 होगा, यानि कि right answer 6 अपन में 5, यह चीज, अब सिखेंगे भी थोड़ी देर में, कुछ ऐसा वसर ना खा रहे हैं भाई, थोड़ा सा गले में हो जादे रिक्कत है, अब देखना जो चीजे में याद करवा रहा हूं, तो आप यह नो बोलना कि, जैसे कि मैं बोलूं कि, कितने तक स्वाइर याद होने चाहिए यह तो 60-70, जैतना उसे उपयाद कर से कुछ आपके बोलूं कि इतने आद होने चाहिए बहुत अच्छे से गहेंगी, तो पदसक्रम 25 पर याद होने चाहिए, डारेक्ट आप बोलो, कोई पुछे, उन्चास का स्क्वाइर बताओ, तो रहन बताओ, तो इस तरह दिमाद मे purchased 19,0680, तो आप से अचाहिए तो आप रहन एक चाहिंट 5 कार भी पर याद भी तो तुर्ण बताओ, तो तुरं दिमाद में चाहिए, तो दिमाद में चाहिए, तो तुर्ण दिमाद मेसा चाहिए 6 यानि 27 वाड़и, 97 2 यानि 97 3 यानि 9 यानि 9 या tradition पुछले कोई 2 का पावर 7 की वेलु बताओ, तुरन दिमाग में खटकना चाहिए 2 का पावर 6 मतलब 64, 2 का पावर 7 मतलब 28, इस तरह से दिमाग में रूटब तो उसमें आप पर डिजीट देखो तो डिजीट कितने होते हैं तो आपको पता है डिजीट होते बहुत जादे नहीं है इस लाग से बहुत ही डिजीट के परशन आते हैं तो इसको मैं आपको सिखा रहा हूं बस आप सीखते चलो मेरे बाई जैसे कि 2 के पाउर 1 अगर कोई आपसे पूछ ले ना तो आप 2 बता दो 2 के पाउर 2 आपसे कोई पूछ ले ना तो आप 8 बता दो 2 के पाउर 4 अगर आपसे कोई पूछ ले ना तो आप 16 बता दो 2 के पाउर पांच अगर आप से कोई पूछ ले ना तो मेरे भाई जब मच्छड आ गया इस में च्छड को भगा हो बत्तिस आ गया यानि कि दो के पावर सिक्स अगर कोई वैलू पूछ ले कोई पूछ ले ना तुरंत दिमांग में आना चाहिए चाहिए तब मेरे भाई साट्स और जो इसके प्रश्ण बहुत है अच्छे सालों में यह मच्छड आ गया है इसको मारो चलो आजाओ दो के पावर सेवन तू दी पावर सेवन में अगर देखा जाए तो क्या हो जाएगा वन टू एट हो जाएगा अगर तू के पावर एट का वेलू कोई पूछ ले ना तो तो यह चीज़ है आपके दिमाग में होनी चाहिए हमेशा तो दो तीन पाँच यह तीन वैलू ऐसे हैं जिसका याद ही रखना है कम से कम ना तो दस तक याद कर लेज़े जैसे पांच की बात कर ले ना तो फाइव के पावर एक की वैलू 5 होती है फाइव के पावर तू की की वैलू होती है 25 फाइव के पावर 3 की वैलू होती है 125 फाइव के पावर 4 की वैलू कितनी होती है तो बता देते हो आप 6 तू 5 होता है 5 तू 5 की वैलू कितनी होती है 5 तू दी पावर 5 की वैलू कितनी होती है तो बता है 3,125 होता है और 5 तू दी पावर 6 की वैलू कितनी हो जैसे three गारतो हुझा गार समेजी बात कर रहता हुझा तो थीन के पाउर में ऐता ही, और आप पूछे को κोई कोई बता दो गए ताप टीन के बडेती थर आपको दिख जाए कहीं तो समझ ले नो जारी तो इससे को दें तो, आपको आपको आगे। जैसे 3 के पाउर 3 को बालु कूछ लेना हमेरा हे लग वे कितने लोग यग थ क्तुरता है रिक्कत है याद करने में गयाता है मिर बाई याद करो गे माइंड की जो एक्सराइश होती है में मुझार होती है ौ स्हच में बहुत ही आनंद आता है आपको यहां तुरन्थ बता दिया आपको 243 होट है लिंगे अपसे पूछा कि 4 के पाउर में इतनी वैलु का नाम बता है अपर 3 के पाउर 9 का मान बता दो तो आप लगए गुड़ा गडित करने हैं 3 के पाउर 3, 3 के पाउर 2, 3, 3, 3, 3, 3 करने लगे मार पेज भर दिये लेकिन इधर इस तसरे को मैंने तुरंथ फ्लाइट कर दिया नो आप 19,683 बता कर तो यह चीजें आपके दिमार में चलने जो मैं बता रहा हूं जैसे कि आपको बहुत ही जादे फायदा करेगा चली प्रस्ट पर आ जाते हैं डारेक्टली तो आपको याद करने हैं आपका हूमवर है हूमर क्या है हमदो बच्चे करते रहे हैं आप लोग तो चोटे सरार्थी नहीं बहुत बढ़े सरातियव हो गये नो कि चोटे तो रह नहीं गए भई अब आपको अगर टेंसन होगी तो आप खुद इपने उसमें बच्चे के माँ और मत्य बच्ची के माँबाब भी होंगे तो कोई दिक्कत ना है वो चीजें अपने अंसार होती है चली हम आज आते हैं कुछ प्रस्ट जो आपके एक्जामी कुछ हो गया था लॉग्स लॉगषण सब्सक्राइब पर किसे विभू अट लॉग एटीवण ट्निस सेवन है इसका मान मता दीजिए भाई बेस मदब बहुती अच्छे तरीके चाहीं अभागो साथी बहुत 81, 27, minus log 27, 81, मेरे बाई, इसमें आपको दो चीजें पता होंगी, जो मैंने बताया था, और डारेक्टली में गड़ता हूं इसको, आप लोग भी ऐसे ही करेंगे, log 81 का मतलब होता है, 9 के पावर 2, तो 9 के पावर 2, अगर तफ में लिखते हैं, जब यहां पर 9 का कोई क्वाल्टी दिखता हैंको, जब 9 का क्वाल्टी कुछ नहीं दिख रहा है, मैं पता है, 83 के पावर 4 की वैलू भी तू होती है, 81, तो 3 2 2 2 पावर 4 लिखेंगे, यह तो आपका उपर का हो गया, तरिख रहोले स, जब नेचे वाले का मिरे वाई, 3 के पावर भी तरी के पावर में 3, जब नेचे वाले का होगे, जो नीचे वाले के power में होगा, उसे आप exponential में लिखेंगे, सीधे उसका reciprocal करोगे, जो भी यहाँ पर exponent power होगा, उसे तुरंट reciprocal करोगे, नीचे वाले का reciprocal, उपर वाले का सीधा साला, यानि कि 4 यह वाला power का 3, यानि इसकी value की यहाँ बची यहाँ पर log 3 base 3 minus, यहाँ पर 3 बटे 4 यहाँ पर बचा log 3 base 3, यहाँ इस value को आप पाचान रहा हो ना, कि वही है जो कल invitation में आया था, हम भी गयते है साधी में, तु यह भी साधी में पाचान था, पाचान है, पाचान है कि नहीं वही है, जो बगल में बैट तर पूरी खा रहा था, ठीक है ना, तो इस इसको आप आप देख पा रहे हो यहाँ पर, इसकी value 1, 3, सबस्वरा बहुत पूरी खा गया था, हम को क्या है, मेरा चार पूरी में पेटी भर जाता है, चार के आप तो ना भी मिले ना, तो भी ठीक है क्योंकि दो महिने से तो system ही अपना उलिटा पूलिटा है, यहाँ पर आजाएगा और यहाँ पर माइनस 3 बटे 4, यह माइनस 3 बटे 4, मेरे भाई यह चीज आप देख पा रहे हो ना, 4 बटे 3 माइनस 3 बटे 4, बस इसको solve कर लो, answer आजाएगा, 4 तें 12, 4 तें 12, 16 माइनस 9 करेंगे, तो 16 माइनस 9 और 4 तें 12 नीचे हो गया, यानिकि 16 माइनस 9 यानिकि 7 बटे तो इसमें आप देखेंगे, 3 बटे 2 यहाँ पर बचेगा, और यहाँ पर क्या बचेगा, माइनस 2 बचेगा, जब इसको आप solve करोगे, 3 दूना 6 नीचे आएगा, और 3 तरीका 9 और 4, 9 माइनस 4 याएगा, तो कितना बचेगा, 5 बचेगा, यह चीज हैं आपके सामने, जो मै चीजें, अभी देखें, आपको बहुती नॉर्मली तरीके से, यह अब जो यह नहीं कि अपर दुबारा आ जाया फिक चाम में, लेकिन यह चीजें आपको पता होना चाहिए, ना, चलिए, यह चीजें देखिए, बी, ए, इसको हमने उल्टा करके भी जब लिखना होता है, तो यह A उपर हो जाता है, और B लीचे हो जाता है, सेम इसी प्रकार को हम क्या पाते हैं, लॉग B और लॉग A भी लिख सकते हैं, बताना चाहिए, लिखा जा सकता है कि ने लिखा जा सकता है, सेम इस तीज को यह तीनों एक ही रूप है, मेरे बाई, इस तीज को समझने का प्रयास करेंगे आप, जैसे मैंने बोला, log X, Y, into log Y, Z, और log Z, इसका मान बता दीजे, तो मेरे भाई, आप सभी को पता होगा, कि सिधा साधा पंटा है, इसको जो उपर वाला रहेगा, उपर जो नीचे वाला रहेगा, नीचे का log में आ जाएगा, बेस उसका सब का बराब होगा, log X, log Y, into log Y, into log Z, into log Z, into log X, अब सब कुछ कट पिट जाएगा, ना मेरे भाई, देख रहे हैं, सब कुछ कट जाएगा, लास्ट में, कोई 1 से वेट होगी, वैसे 1 तो कुछ ना समझ में आए ना, अग रहे जा, क्रेशन लास्ट हो, समय कम हो, 5-6 क्रेशन बचा हो, त कि दोनों है, तो कन्फ्यूजन, कि किसको बारे, सबस्लाई दोनों अपने आपने बहुत ही ग्रेट होते हैं, क्योंकि अधिकतर प्रशनों के राइट एंसर 1 और 0 ही होता है, तो इन दोनों मानुभाओं को हम दुख देखते हैं, अगर दोनों एक में आ गए, तो एक का जीरो हो अक्सर में, तो लास्ट में प्रशन ना लगा हो, बहुत यह अलसान प्रशनों आ रहा हो, तो हम एक को माज लेते हैं, यह चीजे थोड़ी सी प्लस पॉइंट होता है, और हम लोग सभी लोग का दते हैं, अब थोड़ा सा अलग सा कुछ देखते हैं, देखना चान ऐगे न, तो हम लिखेंगे लॉग A, प्लस लॉग B, प्लस लॉग C लिखने हैं, प्लस लॉग C, जब इस रूप में मिले कोई चीज तो आप इसको इस रूप में लिख सकते हैं, अगर यह ही चीज में नंबर में ले लेता हूँ, थोड़ा सा दिखाने के लिए आपको, ल लॉग 5 और प्लस लॉग 3 में होगा, यह जो प्रोसेस है पूरा के पूरा मेरे भाई इस लूप में है, अब आप कभी भी इसको ऐसा ना समझ बैठना, कि लॉग 5 इंटो 3 का मतलब जब सर ने ऐसा लिखा है, तो लॉग 5 इंटो लॉग 3 को भी ऐसा लिख सकते हैं, कदा पी न जैसे मैं ने बोला, आप से 2 के पाउर में 3 के पाउर में 4 इसका वैलु बता दो, या फिर मैंने बोला, दो के पाउर में 3, भ्रेकट लगागर 4 भोला, अब दोनों का अंसर आप देखिएंगे, अलग-अलग आएगा, मेरे भाई, तीन के पाउर में 4 का मतलब उतरिक, 27 हा तो 2 के पावर में 1,80 आएगा इसका वैलू देख लो कितना ज़्याद है आएगा और इसका तीन चोग के बारा याली 2 के पावर में बारा इसका एक्सप्रेशन आप निकाल सकते हो लॉग यहाँद आपको इस प्रकार से भी मिल सकती है लॉग यह डिवाइड बई लॉग वई तो यह चीजे संवान है अब यह मत करते हैं सार अलग-अलग है अगर इस रूप में मिल गया मेरे भाई ना तो आप अगर इसको ऐसे लिखोगे ना तो मामला फ्लाइट मैंने बोला तो अभी तो मैंने बताया था कुछ देर पहले ही लॉग लॉग एसी चीज़को तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ लाग एसमें अंतर नहीं निजरा रहा रहा यह क्या इसमें अंतर नहीं इसमें एकस अपानुए यह अब आप यह देख लिए लाग एकस भागे लाग वाई तो आप लगे और लगा की बहुत आसान है और यह लिख कर चले आए तो थोड़ा सा ध्यांग संबो करना है जो चीजें बहुत आसान होती है उसको गलतियां उसमें बहुत जादे होती है तो थोड़ा सा आपको देखते हुए चलना है ठीक है यह चीजें दिमाग में रख लीजिएगा अब कि आपको देखते हैं कि इनार हमारे बैच्चर कर पाते हैं, चुलिए एक प्रस्ट लेते हैं, दीखना जरा, वन अपान में 32, प्लस वन अपान में log 30 profiles 3, प्लस वन अपान में log 30 familiar with 5, जरा इसको फोड के दिखाना, इस प्रस्टा को जरा फोड के दिखाना, बहुत आज लग करना है जब भी लॉग A बेस B हो तो आप इसको कैसे लिख सकते हैं लॉग B और बेस a के रूप में तो इस चीज को फिर से मैं से लिख सकते हैं अगर ऐसे मिल जाया हम्वोग्य अल्मून में छुपा लेते हैं मेरे भाई तो इससीlara में इस पहा या। और इस थीरा पह्ता है.. अब आपने पड़ा है जब भी बेस इक्वल होंगे ऐसा मच समझाना बेस इक्कवल नहीं है तभी आप को ईस फृटच्वप्रीस लगा रोह पीछ वाला जो मैंने बताया था घुरा वाला नहीं अब यह प्लस यह प्लस यह प्लस प्रश्ट पर आजाते हैं जो कि थोड़ा सा अब इस पे यह तो बहुत ही बेसिक था जो मैंने बेसिक चारी चीजें आपको बता दी अब यहां से ही स्टार्ट होगा डिजीट कैसे निकालते हैं यह बेसिक चारी चीजे थी अभी तो हम उस चीज पर आये ही का एक अटे लग कितने टाइम बचे हैं थोड़ा सा मुझे देख यह ने देजिए चलिए दो प्रश्ट हम थोड़ा कल वाला कर सकते हैं जो कल अधार तक मैंने बताया था चलिए थोड़ा सा आ जाते है प्रश्णों के दुनिया में हाव मेनी इस प्रण्ट को करिएगा हाव मेनी टू डिजीट नंबर टू डिजीट जम्मू में आधी हो और और चल शोड़ो शोच्छा हो और टू डिजीट नंबर एक्सित हो जो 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 ज तो यह प्रस्ण है मतलब क्या पूछरा आप ते पूछरा ऐसा तू डिजीट का नंबर बताएए जिसमें पहला डिजीट तो 6 हो लेकिन वह संख्या कितनी तरह से दो दूसरा प्लेस बचा हुआ है मतलब कि एक दो डिजीट की अस्थान बचा हुआ है जिसमें पहला नंबर उसाइज है जी है इस दूसरे में क्या क्या चीज़ें हम रख दें यह पूरा दो नंबर का मनें दो नंबबर का संख्या है इस जाए, ज किसे कट पाने का हां last two-digit divisible by three किसी भी बड़े से बड़े number को अगर काटना हो, देखना हो, 3 से divide है की नहीं है तो बड़ा-से बड़ा number 3 से उसका last दो डिजिट कर जाना चाहिए या फिर उसके table में आना चाहिए इक सेम एन ना? यह सेम है 9 के लिए भी लेकिन इसके लिए 3 3 दिजिट डिजिट डिविजिबल भाई ठटी नाइन से कर सकती है ना वह तो 3 काटेगा ही काटेगा 100 परसंट से ओर काटेगा जो 9 से कटें वह तो 9 नहीं काटेगा इसके उपर भी बहुत चारे प्रस्थ आते हैं कि अगर हमारे साथ हैं तो मायत की दुनिया अब मैं जो शुरू किया हूं ना तीन दिन से चार दिन से पढ़ाना जिन्दा रहूं तो पूरा ख़तम कर गई जाओंगा बहुत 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 बहुतरीन तरीके से किसमें पढ़ाता हो चलोंगा पूरा करीब 100 लेक्टर 200 जेतन कि नंबर सुरू होता है तो यहां से एक, दो, तीन इस प्रकार सुरू होता है यह नंबर है तो टू डिजित का ऐसा नंबर बनाना चाहिए कि वह 3 से कट जाए एक पहला डिजित दे लिया है 6 पहला फिक्स है कि 6 ही होना चाहिए तो यहां पर क्या आ सकता है मिर भाई आपक जो भी value आए ना जैसे 1 आजाए तो 1 और 6 मिलकर एक सट बन गया एक सट 3 से कटने चाहेंगे तो यहाँ पर कितने ऐसे नंबर रखे जाएंगे तो इसका पहला डिजीज 6 हो तो आपको देखना है अगर 0 यहाँ पर रखते हैं जैसे कि अगर यहाँ पर हमने 0 रखा 0 तो 60 जो 63 से कटेगा कि नहीं कटेगा बिल्कुल कटेगा तीन दूना चाह कटा ना एक रखेंगे तो 61 कभी कटेगा ना कटेगा 62 62 68 68 कभी 3 के टेबल में आता है नहीं आता है काट दो जैसे यहाँ पर 3 रखेंगे ना तो 6,3,9 यानि 63 भी 3 से कट जाने वाला है 3 दूना 6 तीन एककम तीन तो 3 आ गया एक मेरा 4 चार रखकर देख लेना कभी नहीं कटेगा पांच रखके चेक कलना नहीं कटेगा लिए 6 जैसे हम रखेंगे ना यहाँ पर 6 तो यह भी कटेगा यानि 66 यह भी काटेगा इसको भी काटेगा तीन तो 7 कभी नहीं आठ क्या 68 को काटेगा 3 कभी नहीं काटेगा क्योंकि उसका एडिसन 6 और 8 का 3 के टेबल में आ जाना चा आजका घिए एक दो तीन 4 यह चार को चार उसका राइट एंसर होगा यहनि कि चार है इस प्रस्ट का राइट एंसर चार हो जाएगा तिक ना इसी में थोड़ा सब मादे प्रस्ट अगर 3 डिजीट का देते ना तो थोड़ा सा अनन्दा जाएगा प्रस्ट में जलिए यह कितने डीजित का कर दिया हैं जैद्ट लेंडी परस् Tips ना गया आप लन दी बन गया है लेगिन सिके लिए अभी इसके लिए और लुग्व आपको नहीं बता रहे हैं कि आप अशन सिक्के लोगा है अप YouTube जब प्रासबिने के लिए कुछ एक मिनिट इस प्रुष कुछ बदलने के लिए मैं बदलने के लिए रहा है जीरो एक भी आ सकता है, जीरो तीन भी आ सकता है, जीरो चार भी आ सकता है, जीरो छे भी आ सकता है, मतलब कुछ भी आ सकता है, कहां तक? निन्यान भी तक, समझ रहो होने मिरे भाई, यहां पर नौ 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 तक, कुछ भी, यानि कि अगर मैं देखूं, अगर 6 के साथ जिरो आये तो बताओ 600, 3 से कटेगा के नहीं कटेगा, बिल्कुल कटेगा, भाई, 3, 2 ना 6, कट गया, अगर 6 के साथ 1, 1 आये तो क्या ये कभी कटेगा, कभी नहीं कटेगा, 6 के साथ 2, मतलब कि 1, 2, 1, 2 भी आ सकता है, 6 के साथ 1, 3 भी आ सकता है, 6 के साथ 1, 4 भी आ सकता है, ल 04, 05, 606, 07, 08, 09, 610, अब 612, 11, 612, 613, 614, इस तरह डर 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 6200, और लाच में डर डर करते करते आऊगे, तो 699, हिस्से उपर नहीं जाओगे अब आप, बताओ जराचा, अब जराचा नहीं मुझे बहुत सारी चीज बताओ, आप खुद बताओ कि इसमें क्या-क्या रखी जा सकती है आपको देखो अगर 6-0 रखते हैं तो लाश्ट के दोनों डिजीट मिलाकर 6 को राइट कर देगी 6-0-0-0 जो 6 6 क्या 3 की टेबल में नहीं आता है बिल्कुल आता है तेवी 6-1-7 मेरे भाई यह कदापी तीन से नहीं कटेगा 6-2-8 यह कदापी नहीं कटेगा 6-3-9 यह कट जाएगा 6 14 कदापी से 5 5 11 कटेगा 6 6 12 कट जाएगा 3 से 7 साथ कटेगा 9 आधा वाला कट जाएगा दस नहीं कटेगा 11 कटेगा 12 कट जाएगा 14 कटेगा 15 कट जाएगा समझेघे रहों तो आप खुद देख रहे हों दोथों के लाएप पर देंक का गाए नि horizont तो निनल्यान वेतक जानाय में यानि कि जो एक्सप्रेशन होगा 00 कटेगा दूसरा एक्सप्रेशन 3 यानिकि 03 फिर तीसरा एक्सप्रेशन 06 फिर चाउथा एक्सप्रेशन 09 फिर पांच अवां देख रहे हो 0 मतब एक दो है एक दो है डाट डाट तक 99 अगर आ जाए यहां पर 99 तो वह कट जाएगा 99 भी कटेगा रख करो अगर यहां पर 6 नौ नौ लिखते हैं तो 9 नौ अठारह बिल्कुल कटेगा 3 से 18 तो यह चीज़ अब देख रहो यह एक स्रीज बना अभी स्रीज का डिफरेंस देखो तो इसका इसका भी स्काइब यह एपी है अन्हिच्मीरस अर्थमेटिक प्रोर्ग्रेशन है तो इसका इस चाल जाएंग उसका सीगते पद चलेक नब तो आपको एक धानला में बताता हूं लास्ट रेट फंस लुड़नमें कॉमण डिजीट प्लस वन लास्ट लास्ट चेयों लास्ट माइनस फर्स्ट, अपाने कॉमन डिजिट, जो भी कॉमन डिजिट आता है, उसको अमटी से दिखाते हैं, एक मिनट, कॉमन डिजिट, प्लस का वन मेरे भाई, यह आता है क्या, यह है नंबर आफ टर्म्स, यह कहां से आता है, मैं जब पढ़ाँगा अपी जी पी ना इसके लिए बहुत सारे फार्मला है, एक मिन बहुत सारे फार्मला है, लेकिन यह चीजे निकाला जाता है, और यह डारेक्ट आप याद भी कर सकते हैं, इसको प्रस्ट लगाना, तो लास्ट डिजिट क्या है 99, फर्स्ट डिजिट क्या है 00, अपान में दोनों का डिफरें दिफरेंस में सा 3 है, प्लस कावन कर लिजे, 99 को जब काटनेंगे तो यानि कि पूरा यह सिंप्लिफाई करेंगे, तो 34 हैंगा, बताब कि 34 ऐसे डिजिट बनेंगे न, यहां पर रख रखके, दो जो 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 इत्री से कट जाएंगे, 34 इसका राइट इस प्रस्ट का, इसको बहुत ही sort, very sort में किया जा सकता है, बहुत ही sort, in sort में किया जा सकता है, तो यह चीजे मैंने express किया आपके सामने, लेकिन यह इस प्रस्ट में ऐसा कुछ बोल देता, अगर, कि अब यही चीजे उल्टा हो जाता, समझ रहो न, मतलब कि क्या, मतलब यह, कि अगर आपसे यह ब is not divisible by 3, अगर यह प्रश्न हो जाता तब, गाही उनिटा बस यह चीजे तो आप निकाल चुके हो नो, 34 नंबर ऐसे हैं, जो कि कट रहे हैं, तो पहले तो यह निकालो, 3 रंके कितने नंबर बनते हैं, मैंने कल अगर जो class बच्चा देखा होगा, जो लिया था मैंने कल, तो और पहला अंक फिकस है, पहला अंक क्या है, पहला अंक फिकस हो बोला, इक्छा है, और आपको पता तो नंबर कितने रख सकते हो, बहुत जीरो, 1234567896789, यही तो चल्डा 10, 25678910, तो पुरह की Пुरह क्यहा नहीं, पूरी रामपपा, पूरा हजार अंचा करोड़ पती लग पती छूब लोग इसी नंबर से बन जाते हैं, तो यहां पर दो ही अंग आएंगे इस समय से, ऐसे दो अंखी आएंगे यहां पे न, लेकिन यहां चीज भी नहीं बोला है कि कोई भी नंबर रिपीट नहीं हो सकता, जब ऐसा ना बोला बनाया सकते हैं अगर 10 उंको को दे दी आ आपको। आपको तो आप ऐसे निकालोगे यहाँ पर 10 उंक आएंगे और यहाँ पर 10 उंक आएंगे और यहाँ पर एक अंक आया है छ्आ को न्हीं समझ एक जाएंगों च्षो तो heart fix करनी तो बताओ तोटल तीन डिजिट के ऐसे जो कि 3 से कट जाएं और उसका पहला डिजिट 6 हो यह मतलब कि 601, 602, 603, 600 से स्टार्ट करो 600, 601, 602, 609 तक जाओ यानि कि 600 से लेकर 699 तक ऐसे कितनी संख्याय मिलेगी जो कि 3 से नहीं कटेंगी तो पहले तो मैंने यह निकाल लिया कि 600 से लेकर 699 तक 3 अंकी कितनी संख्याय बन रही हैं तो यहाँ पर आप पाऊगे 10 दहा में 100, 100 संख्याय बन रही हैं अब उसे 100 में से मैंने इसके पहले वाले क्योशन में निकाल चुके हैं कि 34 आइसी संख्याय होंगी जो कि 13 से कटेंगी जिसका 1 जए स्ख्याय 6 होगा principal digit तो 34 सी माइनिस कर्दीचे मच्टीये कितना 66 66 संख्याय होंगी इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा इससप्रस्ण का 66 च्छाचट संख्याएं ऐसी होंगी जो कि 3 से नहीं कटेंगी और 34 जो होंगी वो 3 से कट जाएंगी या अच्छा लगा हो सेशन तो ज़रूर सेर करिएगा ऐसे प्रस्न आपके एक्जाम में आते हैं तो आप लोग छोड़ के आते हैं यह पिछले वाले का जो मैंने कल बताया तो अधिए यह लगा हम आते हैं तो ऑमतर यहाब। झा इचार को मैंटेगा, उर्वलणासनग आते हैं तो झा जोड़ कि तो इते हैं में और TOP 4 rece़ जो पिए चोधोगर से मुछा अजरे क्पो़